इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। सिला में टेकसिल 10 बटा 25 टैबलेट यार एक दवा है जिसका इस्तेमाल हाइपटेंशन यानि की हाइब बलड प्रेश के इलाज के लिए किया जाता है। ये दो दवाओं का एक सयोजन है जो एक भी दवा के प्रभावी नहीं होने पर रक्चाप को प्रभावी धंग से नियंत्रित करता है। रक्चाप को कम करके यह भविश्य में दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में मदद करता है। आप भूजन के साथ दिन में किसी भी समय सिलामे टेक सेल 10 बटा 25 टैबले टी यार ले सकते हैं, लेकिन बहतर यह होगा कि इसे रोजाना एक ही समय पर लें। जब तक आपके डौक्टर ने सलाह दी हो तब तक इसे लेते रहें। यदि आप अच्छा महसूस करते हैं, तब भी इस दवा को अपने आप बंद न करें क्यूंकि उच्छ रक्चाप के अकसर कोई लक्षन नहीं होते हैं। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपकी स्थिती और खराब हो सकती है। नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रहना, अपना वजन कम करना और स्वस्थाहार खाने से भी आपके रक्चाप को नियंतरित करने में मदद मिलेगी। इस दवा को लेते समय अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। इससे सिर्दर्ड, टकने में सूजन, धीमी गती से हिरदय गती और मतली जैसे दुश प्रभाव हो सकते हैं। इससे चक्कर भी आ सकते हैं। इसलिए जब तक आप यह नजान ले की यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती हैं। तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंदरित करने की आवशकता हो। सूजन को कम करने के लिए बैठ कर अपने पैरों को उपर उठाएं। उपचार के दौरान आपसे रक्ट चाप, गुर्दा कार्य, रक्ट शरकरा स्तर और इलेक्ट्रोलाइट स्तर की नियमित निगरानी के लिए कहा जा सकता है। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीव या किड्नी की कोई समस्या है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद! अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें! और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद